जम्मो कश्मीर से बड़ी खबर मिल रही है जहाँ पर दक्षुन कश्मीर में खटनाओं के पीछे हिजबुल मुझाहिदीन का हाथ सामनी आया है तो कश्मीर पोलस ने जारी किये हैं तीन आतंक्यों की पोस्टर और आतंक्यों की आतंक्यों ने गैर प्रांती लोगों को यहाँ पर निशाना वराय था तो हिजबुल मुझाहिदीन का एक आतंकी पाकिस्तान करहने वाला भी बताय जा रहा है तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जम्मू कश्मीर की दक्षन में जो सरे से आतंकी गठनाय लगातार हो रही हैं उसके बीचे यह सामनी आ गया है कि हिजबुल मुझाहिदीन का हाथ है और इसी को लेकर कश्मीर पुलिस ने तीन आतंकियों के पोस्टर भी जाली किये हैं तो गेर प्रांतिय लोगों को निशाना है यहापर लगातार बनाया जा रहा है और इसमें हिजबुल मुझाहिदीन का एक आतंकी जो है वो पाकिस्तान करेने वाला बताया जा रहा है तो लगातार जैसे जानकारी मिल रही है कि आतंकी जम्मू कश्मीर में घुस्पैट की कोशिश कर रहे है और इसके बाद भारत की तमाम राच्चों में आतंकी गत्विद्यों को कोशिश उनको अंजाम देने की कोशिश नहां पर की जा रही है और उसकी मद्दे नजर सुरक्षबल लगातार अलर्ट है आतंकीों को यहाँ पर पकड़ा जा रहा है तमाम मुटभेड यहाँ पर जिस तरह से आतंकी और सुरक्षबलों की बीच हो रही है उसमें मुतोर जवाब सुरक्षबल देते में नजर आ रहे है लेकिन फिलाल जा आतंकीों के इसको लेकर पोस्टर भी जारी कर दिये गए है इसके साथ हिजबुल आतंकीों ने गैर प्रांतियों को निशाना बनाया था और यह बात सामय आ गई है कि इस घटना में हिजबुल मुझाहिदीन का हाथ था जो तीन पोस्टर यहाँ पर कश्मी पुलिस के जरि किये गए हैं उनमें से एक आतंकी बताया जा रहा है कि वो पाकिस्तान करेने वाला है लगातार अपडेट इस पर मिलती जा रही है सुरक्षबल भी अलर्ट है उस पैट को रोकने की कोश्ची यहाँ पर लगातार सुरक्षबल करते वे नजर आ रहे हैं लेकिन बड़ा जाहिदीन का हाथ बताया जा रहा है तीन आतंकियों के पोस्टर हलक किसको लेकर जारी कर दिये गए हैं जिनमें से एक आतंकी पाकिस्तान करेने वाला है तो यह तस्वीरे भी लगातार आपको दिखा रहे हैं उन तीन आतंकियों के जिनके पोस्टर कश्मी पुलिस की जरि जारी किये गए हैं